Syria के हालात हो गए बेकाबू, बेकाबू विद्रोहियों ने पूरे देश में कर लिया कब्जा। हालात हुए बेकाबू तो देश छोड़कर भागे राष्ट्रपति, खत्म हो गया 50 साल का शासन। रूस ईरान के दोस्त का काम तमाम, PM ने विद्रोहियों को सत्ता सौंपने का दिया प्रस्ताव। मिडिल ईस्ट पर पड़ने वाले देश सीरिया में विद्रोहियों का कब्जा हो गया है। वहां के राष्ट्रपति बशर अल असद ने देश को छोड़कर भागने का फैसला किया है। इसी के साथ ही बशर अल असद के 50 साल के शासन का अंत हो गया है। राष्ट्रपति के भागने के बाद PM ने विद्रोहियों को सत्ता सौंपने का प्रस्ताव भी दे दिया है। विद्रोहियों ने देश के रेडियो और टेलीविजन पर कब्जा कर लिया है। कहा जा रहा है जल्द ही वो कोई बड़ा ऐलान कर सकते हैं। तो चलिए आपको इस खबर के बारे में विस्तार से बताता हूं और जानते हैं सीरिया के इस वक्त हालात कैसे हैं। सीरिया में पिछले कई सालों से गृह युद्ध के हालात थे। इस युद्ध की शुरुआत साल 2011 में हुई थी, जब हिंसा में लाखों लोगों की जान चली गई थी। ये युद्ध बशर अल असद की सरकार के खिलाफ शुरू हुआ था, लेकिन अब इसमें कई अलग-अलग समूह शामिल हो गए हैं। इसमें विद्रोहियों के समूह में आतंकवादी संगठन और अन्य देशों की सेनाएं भी शामिल थीं और इन्हें विदेशी ताकतों का भी पूरा समर्थन था, जिनमें तुर्की, सऊदी अरब, यूएई और यहाँ तक कि अमेरिका भी शामिल था। जबकि दूसरी तरफ असद सरकार को रूस और ईरान का समर्थन मिला था। जमीन पर ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड और लेबनानी प्रॉक्सी हिजबुल्लाह ने विद्रोहियों से लड़ने में असद सरकार का साथ दिया था, तो दूसरी तरफ रूस हवाई विमानों ने भी इनकी खूब मदद की थी। इस बार हालात थोड़े अलग हैं। असद के जो दोस्त हैं रूस और ईरान, वो अपनी लड़ाई में परेशान हैं। इस वजह से विद्रोहियों ने मौके का फायदा उठाया और एक के बाद एक शहर पर कब्जा करना शुरू कर दिया। पूरा देश ही देखते देखते अपने कब्जे पे ले लिया। रविवार को जारी एक बयान के अनुसार सीरिया में विद्रोही बलों ने दमिश्क को आज़ाद घोषित कर दिया। सैन्य अभियान कमान ने टेलीग्राफ पर एक पोस्ट में लिखा, हम दमिश्क शहर को तानाशाह बशर अल असद से मुक्त घोषित करते हैं। बयान में कहा गया कि दुनिया भर के विस्थापितों के लिए एक स्वतंत्र सीरिया आपका इंतजार कर रहा है। वहीं दूसरी ओर सीरियाई प्रधानमंत्री मोहम्मद गाजी अल जजाजी ने रविवार को सुबह एक रिकॉर्डेड संदेश में कहा कि सरकार द्वारा, लोगों द्वारा चुने गए किसी भी नेतृत्व के साथ सहयोग करने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अलजाजी ने कहा कि मैं चाहता हूं कि सार्वजनिक संस्थानों, राज्य सुविधाओं का संचालन जारी रहे, सभी नागरिकों को सुरक्षा सुनिश्चित हो सके। इसके लिए मैं शांतिपूर्ण तरीके से सत्ता हस्तांतरित करने को पूरी तरह से तैयार हूं। फिलहाल आप किस देखते हैं सीरिया में हुए इस तख्ता पलट को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा। धन्यवाद।